हेलो दोस्तों मैं अभीनाश फिर से एक बार आप सभी लोगों के साथ अविलेवल हूं अपने फेस्बूक पेज़ पे और अभी कुछ आगे के कुछ मिन्टों में हम लोग बात करेंगे कि यह जो बिमारी है नोवल कोरोना वाइरस पाइरस नायंटीन जो कि मैंने कल भी आपको बताया था कि यह कोरोना वाइरस फैमिली का एक डिजीज है तो इसको क्या ऐसा बिलिया के सारे लोग जो है इससे infected हो सकते हैं या फिर ऐसा है कि कितने लोग जो है इससे infection लिए तो ये हमारे लिए जानना बहुत ज्यादर जरूरी है तो अगर आप इस चीज़ को समझने की कोशिस करेंगे तो अभी आने वाले कुछ मिंटों में आपको mathematical model के थूँ समझाने की कोशिस करूँगा कि अगर इसे free fall छोड़ दिया जाए यानि कि अगर कोई intervention नहीं हो कोई government इसमें किसी तरह का intervention नहीं हो या लोग इस चीज़ को नहीं मानने के लिए आए तो कितने maximum number जो है इससे infected हो सकते हैं और कितने सारे लोग जो है इस चीज़ से मतलब वो मारे जा सकते हैं और इसमें मै कई तरह के data अभी उपयोग करने वाला हूं जिसमें मैं दिखाऊंगा कि हिंडुस्तान का क्या case हो सकता है और फिर हम उसको उसी तरीके से समझने की process करेंगे before proceeding further I just wanted to tell you very in very brief that कि आपने सुना होगा कि कभी आप सुनते होंगे कि यह outbreak होता है epidemic होता है और pandemic होता है यह तीनों क्या चीज़े हैं तो सबसे पहले देखिए जब भी कोई बिमारी इस तरह का जहां पे भी यह पहली बार मतलब निकलता है जहां पे भी यह पहली बार इसका उत्पती होता है तो उसे हम लोग कहते हैं outbreak तो वुहान एक ऐसा सहर है जिसको हम क पूरे मतलब महादेश जो हम कॉंटिनेंट्स की बात करते हैं पूरे कॉंटिनेंट्स से प्रसीड करते हैं दूसरे कॉंटिनेंट में पहुंच जाता है तो वह उसे pandemic माना जाता है और इसी के वेस पे जो है हम लोग decide करते है कि कौन सा disease जो है उसका क्या stage है या किस तरह का ह है क्या outbreak वाले situation में है या फिर epidemic है या pandemic है तो तीन चीजें आपको समझने की बहुत ज्यादा जोरत है जब भी कोई बिमारी कहीं पर भी उत्पन होता है तो उसे हम उसको outbreak में count करते हैं जब वहां से थोड़ा सा फैलता है थोड़ी अपनी एरिया को catchment एरिया उसका थोड़ के एरिया में जैसे हरियाना में चला गया पंजाब में चला गया और धीरे-धीरे करके पूरी हिंदुस्तान में अगर फैल जाएगा तो भारत सरकार का जो एजनसी है ICMR वह इसे क्या करेगी उसे कहेगा कि यह epidemic है इंडिया के लिए epidemic है और फिर जब यह इंडिया से निकलक के दूसरे देश या दूसरे continent में चला जाता है तो हम इसे एक तरीके का pandemic कहते हैं तो जब हम इन तीनों चीजों को समझ जाते हैं तो अब आते हैं इस चीज को समझने के लिए कि आज कल क्यों कहा जा रहा है कि आप social distance जो है maintain करिए यह social distance क्या होता है और क्यों इतना हमारे लिए जरूरी होता है यह जानना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है इस वक्त अगर हम अभी नहीं समले तो आप समझ लीजिए कि आप मतलब इसको रोक ही नहीं सकते हैं कल भी जैसा मैंने बताया था और अभी आगे भी मैं उस चीज को carry on करने वाला हूं क्यों क्यों है देखिए दो चीजों को यहां पर अलग-अलग करके समझते हैं यह जो बिमारी है अपने आप में जान लेवा नहीं है इसमें सही इलाज सही टाइम पर नहीं मिलने के वज़र से लोग मारे जाते हैं इसका दर जो है फैलने का जो दर है वो काफी ज्यादा है और इस वज अदेरे में तीर चलाना और एक होता है कि आपके पास एक नंबर है जिसके बिहाब पर बात कर सकते हैं कि एक्चुल में यह डिजीज जो है वो हमारे लिए कितना वड़ा प्रॉब्लिम है और इसको हमें कैसे डील करना चाहिए अब जैसे सब लोग अभी है तो होबाद मच जल्दी से हम समझते हैं कि यह सोसल डिस्टेंसिंग क्यों मैंटर करता है किकली अपने डिष्टॉप पर दिखाने की कोशिश करता हूँ इसको हम यहां से डाउन करते हैं और मेरा वर्ड फाइल एक सेकेंड हाँ यह रहा हमारा अब जो मेरे सामने में यह उपर में देख रहे हैं यहां पर क्या हमने लिखा है कि COVID-19 Mathematical Modeling तो यह कैसे करता है डेटा साइंस में हम इस चीज़ को पढ़ते हैं तो यहां पर जो देखने वाली बात है देखिए यह ND का मतलब क्या है यह ND का मतलब हुआ कि number of case on any given day अगर मान लेजी हम आज के बात करें तो आज जो हमारे पास number of cases अगर मान लेजी हमारे पास यह 10 है तो हम उसको हम ND से दिखाते हैं So that is the number of case on a given day अब यह E जो है उसका क्या मतलब है E है कि average number of people someone infected is exposed to each day यानि अब वो जो मतलब लोग थे वो कितने लोगों से मिलें अब यहां पर एक best example हो सकता है कनिका कपूर का हम ले सकते हैं तो कनिका कपूर का अगर मैं एक case मानता हूँ तो उसको हम लिखेंगे ND में और E का मतलब हुआ है कि उनका जो है exposure बहुत ही छोटे period में कितने लोगों के साथ हुआ तो अगर वो 10 लोगों के साथ मिलते हैं तो यहां पर number 10 होगा यानि E equals to 10 हो जाएगा अब यह E बहुत ही बड़ा role play करेगा अभी आप इसको ध्यान से समझेगा तो E का मतलब क्या हुआ कि आप कितने लोगों से मिल रहे हैं मतलब कि आप जिसका social mobility काफी जादा है अब जैसे मैं हूँ मैं पिसले 4-5 दिन से lockdown हूँ मैं घर के अंदर में हूँ मैं बाहर नहीं जा रहा हूँ तो मेरा E जो है वो काफी कम हो जाएगा जीरो तो नहीं होगा क्योंकि मेरे घर में तीम मेंबर अभी हम साथ में रह रहे हैं तो मेरा E इक्वल्स टू 3 होगा लेकिन जो लोग 1 है 2 है लेकिन एक ऐसे लोग हैं जो की बहुत मतलब मिलते हैं जैसे कि आप देखते होंगे कि हॉलिवूड के बहुत सारे स्टार हैं या जो उधर के मतलब जो आप NBA प्लेयर है यूएस वेगरा में तो उनका सोसल एक्सपोजर जो है वो काफी ज्यादा है या आप इसका बेस्ट केस एक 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 जामपल ले सकते हैं कि अभी जो लोग अभी महरास्टरा से जो बिहार गए है या डेली से जो बिहार गए है तो अब उसमें एक आदमी का अगर ट्रेन में अगर लेट से कि 75 बर्थ है और उसमें अगर हर बर्थ पे 3-4 लोग बैठे हैं तो मैं रफली एस्टिमेट लेता हूँ कि 25 लोग अगर एक बॉगी में जा रहे हैं तो एक बंदे का ई जो है वो 25 है तो यह बहुत बड़ा चांस यहाँ पे रोल प्ले करेगा अब हम बात करते हैं P के बारे में यह P क्या है तो P है कि Probability of each exposure becoming an infectious person अब इसका क्या मतलब हुआ कि जैसे कि सबसे पहले हमने देखा कि ND यानि कि वो एक person हुआ जिसको बिमारी हो गया था उसका exposure अगर मालीजे 10 लोगों से हुआ तो क्या वो 10 के 10 infectious हो जाएंगे ऐसा chances नहीं होता है कि वो 10 के 10 जो है उससे infection में आ जाएंगे क्यों नहीं क्योंकि उसका एक reason यह होता है कि maybe कुछ लोगों ने दूरी से ही उनसे मिला होगा अब हाथ से touch नहीं किया होगा या उस time जब हो touch कर रहे होते हैं तो sneezing नहीं कराता तो हो सकता है कि वो सारे के सारे लोग infectious नहीं हो तो यह P भी एक बहुत वारा role play करेगा अब देखिए कि अब इसका मतलब क्या हुआ कि total number of cases क्या होते हैं तो delta nd से हमने उसको दिखाया है delta nd का मतलब हुआ कि number of cases on any particular day जो होगा वो क्या होगा E जो एक बंदा था उसने P आदमी से मिला लेकिन उसके chances जो थे हो में भी हो सकता है थोड़ा कम हो तो एक आदमी 10 आदमी से मिलता है तो हम एक गुना 10 कर लिया 10 आ गया लेकिन हो सकता है उसमें से सिर्फ 4 लोग जो है इनफेक्टेसियस होंगे तो उसको हम एक वटा 4 से दिखाएंगे और इस तरीके से हम यहाँ पर इन तीनों को multiply करते हैं तो यह अब multiplier effect में चला जाएगा तो यह समझ यह आज का हुआ अगली दिन क्या होगा मानली जी आज कितना है आज 23 तारीक है तो यह जो 23 तारीक को 24 है तो 24 तारीक को अगर मानली जी यह केस है तो 25 तारीक को क्या होने बाला है अब 25 तारीक को क्या होगा कि जो आपके पास 24 तारीक का जो केस था प्लस उस दिन का जो एक अलग चेंज चलेगा वो हो गया तो अब यह दोनों जुर जाएगा तो आप इस तरह से अगर आप देखते हैं कि किसी भी दे में हम कैसे अग इसको समझें तो इसको हमने देखाए कि ND दोनों तरफ है तो हमने common ले लिया अब यहां से 1 आ जाएगा औ हो ग्रोथ किस प्रकार की होती है exponential growth होती हैहां पर हम क्या कर रहें यहां पर हम कई सारे factor को अभी अ मुक्तकर कर दूक्या नहीं ला रहे हैं कि वेडर कैसा होगा अगर गर्मी होता है तो क्या यह वाइर THE OS zaman another 10ής कोई भी चीज नहीं बता सब्सक्तू Re अगर temperature rise होगा तो आपके जो है virus के cases जो है कम होंगे अभी ऐसा को scientifically proven facts नहीं है although ऐसा देखा जाता है किसी भी virus के case में होता है जब temperature उपर जाती है तो उस case में क्या होता है कि आपका ये automatically virus का जो मतलब life cycle है जो अगर मालेजी अगर वो किसी steel पे है या किसी जिसको हम हाथ से पकरते हैं उस जगह पे है तो वो death rate उसका बढ़ जाता है तो chances कम होते हैं but as of now we don't have any data to suggest that coronavirus और covid-19 के जो virus है वो जो है वो आपके गर्मी से कम हो जाते है तो इसको एक बार फिर से summarize करते हैं nd का मतलब यह हुआ कि number of cases on any given day यह हो सकता है मालेजी एक 10 हो गया अब उनका exposure अगर मालेजी पांच लोगों के साथ हो रहा है तो हमको सिधा multiply करना पड़ेगा 10 को ने 50 या पांच से multiply करे 50 लेकिन अब उसमें chances है कि सभी लोगों को नहीं आपने दो चीजों के बारे में सुनाओ एक होता है compound interest और एक होता है simple interest simple interest और compound interest में क्या difference है अगर आपने जिसको हिंदी में हम समझते है साधारन व्याज और चक्रवृधी व्याज तो साधारन व्याज में क्या होता है कि आपके पैसे अगर आपने 100 रुपिया दिया और 5% के दिये और साल में अगर हर मेहने अग्मान लीजिए हम 5% के हिसाब से दे रहे हैं तो हर मेहने आपको 55 रुपिया आता जाएंगे तो 105 10 15 और पूरे साल के अंदर में जाते जाते आपके पास क्या हो जाएगा वह 160 रुपिया होगा लेकिन इसमें क्या होता है principle आड नहीं ह है लगो लगो एक करोर रुपिया आपको पे करना पड़ता है तो और इसलिए आइंस्टीन जो मैं मानता हूं कि जो बीसमी सताबदी के सबसे बड़े साइंटिस्त है उन्होंने कहा था कि compound interest is basically the eighth wonder exactly same case हो रहा है COVID-19 से अब देखिए कि मैं जब इस चीज़ को समझ लेते हैं कि हम यह मान के चलते हैं कि यह मेरा डेटा जो है तीन चार दिन पुराना है रिपोर्ट डेट था एक किस तीन दो हजार बीस को मैंने माना था कि उस दिन अगर मान लेजे चुकि उस दिन हम उसको जी रो दे मानते हैं तो यह पहला डे है उस दिन जो estimated इंडिया का जो प्रे इस दो आजाते हैं कि टूवीक्स लेटर क्या होने बाला है तो यह नंबर आ जाता है 3291 एक महिने के बाद क्या होने बाले हैं तो 45581 और अगर दो महिने की बाद बात करें तो यह नंबर आ जाता है आपके पास 12,95,777 आपको मैं डराने की कदे कोशिश नहीं कर रहा हूं लेकिन मैं एक नंबर जो बता रहा हूँ जिस रफ्तारा बना रहा है जो कि अभी का रेुट है 1.18 यानि एक आदमी दो आदमी को नहीं फैला रहा है सिर्फ एक मैंने दो गुना नहीं रफ्तार से बढ़ रहा है आपका रफ्तार का रेट जो है वो कितना है 1.18 है तो उस सिनारियो में जब हम देखते हैं तो अगर उस रफ्तार से हम बढ़ते रहे और हम सोचल डिस्टेंस को मेंटेन नहीं करेंगे तो हमारा जो रफ्तार का र 77 होगा और जो कि एक बहुत बढ़ा नंबर है हमारे पास जो टोटल अवेलिवल आईसी यू बेड है डास ओनली 70,000 मेरा कल मैंने डेटा इसके बारे में बताया था और मैंने रिसर्च भी करा तो उसमें जो निकल के आया वो नंबर सिर्फ और सिर्फ जो है आपके पास 70,000 है और हमारे नंबर कितने बढ़ रहे हैं तो 62,95,777 तो इस नंबर पे आप नहीं मतलब टेकल कर सकते हैं लेकर फिर सिल्वर लाइनिंग क्या है अगर हम सोसल डिस्टेंस को मेंटेन करते हैं अगर हम घर में रहते हैं और हम लोगों से नहीं मिलते हैं तो अगर मैं इस 1.12 क जो rate जिस rate से बढ़ रहा है अगर उसको मैं 1.05 पे ले आता हूं तो यह हमारा number जो आपको 2 महने के बाद 62,95,000 दिकर आता है वो मात्र 6,164 रहेगा और 6,000 एक ऐसा number है जिसमें मैं ऐसा मानता हूं कि मरने वालों की संख्या मुश्किल से 50 होंगे यहाँ पे treatment दिया जा सकता है और अच्छे treatment में सबका इलाज हो सकता है और लोग बच सकते हैं तो यह हमारे लिए जो है बहुत ज़्यादा जरूरी है कि हम social distance को maintain करें आप लोगों से नहीं मिलें यह कोई भौकाल नहीं हो रहा है यह जो है ना आपका कहीं वो जो आपने देखा था ना अभी कुछ दिन पहले जो एक टीवी सी आई थी तो उसमें जो कहता है कि भौकाल मचा हुआ तो यह भौकाल तो मचा है लेकिन आप भौकाल देखने के लिए रोड पे नहीं जाईए अब मेरा एक दोस्त है उसने बोला कि यार मैंने क्या करने लगा कि लोगों ने कहा कि alcohol वाला जो से क्या ह तो मैं ऐसे लोगों को बताता हूं कि अगर अपने बारे में नहीं सोच रहा है तो कम से कम अपने आसपास के लोगों के बारे में सोच लो कि तुम तो जाना ही जाना है बाकी दसको भी ले जाओगे तो प्लीज टेक टेकिट अजिफ लाइक यूनों देरिस सम्तिंग आप जाने की क्या जूरत है आज के टाइम में हमारे पास वो हर चीजें है और आज तो जीओ वाले ने चारजी भी देना स्टार्ट कर दी है तो डेटा भी है बहुत ज्यादा घर पे इस्तेमाल करो फेस्वुक ट्विटर ये वो फलाना धिंका न चलाओ लेकिन उसमें अफवा जाने के बाद ये 62,95,000 का नंबर है जो कि रफली एक राउन में में उता रहा हूं 63,00,000 का है लेकिन अगर हम नहीं मिलते है तो नंबर ये कितना आ जाता है 6,164 जो कि लिमिटेड है और इस लिमिटेड नंबर को कोई भी सरकार कहीं की भी वेवस्ता वो चाहे लचर वेव बाहर नहीं जाएए आपके पास सारी सुविधाएं अवेलवल है आप सब ने अपने घर में एक आद मेने के खाने पीने के वेवस्ता कड़ी लिया होंगे तो आप घर पे रहिए अपने बच्चों से मिलिए अपने किताबें पढ़िए और अगर work from home कर पा रहे हैं तो कि इसमें रोकने के लिए there is no method there is no mechanism कि आप इसको कल के time में कुछ चीज़ें आएगा और आप इसको रोक लेंगे ऐसा possible नहीं है ऐसा possible नहीं है इसको रोकने का सिर्फ और सिर्फ एक ही माध्यम है कि आप जो है इसे फैलाए नहीं और यह फैलेगा कैसे नहीं जब अगर हम ब आदमी है तो at max वो दो आदमी को फैलेगा लेकिन अगर मैं रोड पे चला गया मैं कहीं छीक दिया कहीं खास दिया और कहीं पर यह फैलता चला गया तो इस चीज़ को आप लोग नहीं रोक पाएंगे तो यह मुझे कहना था एक दो चीज़ें और मैं आपको अभी बताने वाला हूं कि इसका best case scenario किस तरह से बढ़ रहा है आज जैसे कि प्राइम मिनिस्टर भी आठ वजे जो है वो लोगों को बताने वाले हैं और उनका भी मेरे ख्याल से यही रहेगा कि जैसे कि आपने पिछले संडे को जो है एक दिन के लिए lockdown करा था कृपिया उसी प्रकार से जो है आप अगले आने 10-15 दिन क्योंकि यह 10 और 15 दिन जो है वो मेक और ब्रेक है क्योंकि आप इटली का case देख लिए आप चाइना का केस देख लिए आप इसका France का case देख लिए फ्रांस में कल रिपोर्ट आया है कि कल चार लोग जो है वो treatment करते हुए जो है वो उस महाँ से मतलब जो है मारे गए क्योंकि infection का rate बढ़ रहा है अब वो treatment कर रहे हैं लेकिन में भी थोरा सा भी कहीं भी उनका exposure हो गया लेकिन क्योंकि स्वास्त सुविधाएं अवेलवल नहीं है क्योंकि already patient भरे हुए और डॉक्टर कई वार जो है emotional हो जाते है दे वांट की जो लोग है उनका treatment हो मैं खुद कर लूँगा और इस scenario में क्या हो जाता है कि वो खतरों के चपेट में आ जाते हैं और मर गए हैं ऐसा देखा गया अगर आप कल के यूएस का आकरा देखें तो यह already 500 के ऊपर चला गया मैं एक article देख रहा था जो वहीं से आया है New York Times का एक article था और मैं उसे पढ़ रहा था और वहां पे कुछ चीज़ों के बारे में उन्होंने दिखाया है तो मैं आपको उसी चीज़ को अब फिर से दिखाने वाला हूँ कि देखें कि यह हमारे लिए जो है कितना वरा जो है ओ खत्रा है और कितने लोग इससे infectious हो सकते हैं तो मैं फिर से आप लोगों को ले चलता हूँ उस एक number पे तो आप लोग यहाँ पे जो देख रहे हैं वह एक number आपको दिख रहा है यह 9.4 million infection at peak या से जादा जो है अगर हम उस चीज को देखेंगे तो वह कितना हो सकता है United States में तो चोड़ा अगर 1 million जो है वह 10 lakh होता है तो आप लगवग लगवग अगर कोई intervention ना हो तो लगवग लगवग जो है आप वह 9 करोर लोगों को जो है वहाँ पे फैलाने की कोशिस करेंगे जिस है यह वह क्या हो रहा है कि आप रोक सकते हैं तो अगर मालीजी अब intervention अगर आज अभी हम यहां पर ना के अगर मैं में करते हैं तो यह आ जाता है 4.5 लेकिन अगर हम इस चीज को रोकने के लिए अब इस चीज को देखें कि अगर मैं इस को कर्व को इधर ले के आ जाता हू यह अगर हम आज intervention करते हैं तो वो number जो आपने शुरू में देखा था 9 point वो number आज आता है 3.1 million पे यह अगर आज अगर आज अगर आज अगर आपके अंदर में है तो लोगों में है तो आप तक नहीं पहुँचेगा लेकिन जब हम इसी yellow line को जो है अगर हम थोड़ा आगे या कि हम इसको थोड़ा अप्रेल में लेकर आते हैं तो देख रहे हैं यह 3.2 पे जाता है अगर हम इसको थोड़ा और आगे लेकर जाते हैं तुं यह बढ़ता जाता था तो आप ऐसे समझ लीजए कि अगर मैं जाके एक मेने के बढ़ाद उस चीज को करता हomo तो कितनेмы च तो जितने देरी से आप intervention करेंगे यह chances हैं कि यह जो देख रहे हैं कि peak पे बढ़ता जा रहा है और number of death यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि यह बढ़ रहें तो बहतर है कि हम अभी करें अगर मैं इस चीज़ को अभी करता हूं जितना पहले कर सकें आप अगर कल करना चाहें तो कर नहीं सकते थे अब जो हो चुका है हो तो हो चुका है लेकिन आज भी हमारे पास वक्त है इंडिया के लिए मैं again and again कहता हूं कि next seven day is very crucial next seven day is very crucial आप जहां हैं वहीं रुक जाएं कुछ नहीं होने वाला है अगर आपके पास खाने की नहीं सुविता होगी तो government या बहुत सारे agency हैं जो आपके घर तक खाना पहुचाएंगे आप कुछ नहीं करिए मेरा number note करिए 981199544 मैं repeat करता हूं 981199544 इस number पे आप कहीं पी हैं मैं mostly मैं Delhi NCR की बात कर रहा हूं तिस वक्त आप कहीं पे भी आप चोटा वीडियो बड़ा वीडियो आप बना के उस पर भेज सकते हैं अगर कोई problem है आपको health related problem है तो मैं और हमारी टीम खुद उस चीज को करेगी अगर कोई normal check-up है जो कि आप usually कराते थे किसी को kidney की problem है जो kft कराते थे liver से related liver function thyroid वाले हाला कि सब चीज को delay कर सकते हैं लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमें करते रहना चाहिए सुगर वाले उनका तो करना ही होता है कि उनको देखना होता है आप उसी number पे 981-995444 पे भेज दीजिए हम किसी ना किसी को आपके यहां भेज द message यही message है जो हम लोग नहीं समझ पा रहे हम लोग बाहर जा रहे हैं बाहर जाके हम लोग यह कह रहे हैं कि हम महौल देखने के लिए अरे भाई आप क्या महौल देखना चाहरे हो आप घर के अंदर रहो आप घर के अंदर बैटो अगर आप नहीं करोगे तो कल ऐसा हो जाए यह किस तरह से multiflier effect होता है उसी number को use करके एक चार्ट यहां पर बनाया गया था जो चार्ट के हिसाब से अगर हम देखें तो हमने यह देख रहे हैं थे कि अगर कोई धंग से intervention नहीं हुआ अगर हम लोगों ने उस चीज को नहीं माना तो end of the 60 days यानि मेरा zero day था 21st March 2020 तो 25th May 2020 को जो है यह case 63 लाग के आसपास होगा लेकिन अगर उसी चीज को control करते हैं तो यह numbers 6164 पे रुक सकता है 6164 कोई बड़ा number नहीं है अभी जो है उस चीज को treatment किया जा सकता है और उसका ilaj किया जा सकता है अब एक और चीज के तरफ जो है मैं आपको ध्यान दिलाना चाहता हूँ जो इस data से बाहर अगर मैं निकलूँ तो एक और चीज जो है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं अब वो चीज क्या है कि अभी आपने सुना होगा कि एक जो malaria के लिए जो medicine prescribed किया गया है उस चीज के hoarding स्टार्ट हो गई है sanitizer नहीं मिल रहे हैं, mask नहीं मिल रहे हैं तो मैं इन तीन तीन चीजों के बारे में बताना चाहता हूँ जो hydroxyl group का वो medicine है उसके सिर्फ और सिर्फ एक चीज है कि वो medicine क्रिपिया करके ऐसा न करें कि आप अपने प्रोष के medical store पे जाएं और वहां से किसी वज़ा से ले ले और रख लें मेरे कई सारे अभी फ्रेंट था जो मुझे जानते हैं और वो medicine के business में है तो उन्होंने कहा था कि भाई मैंने बहुत ज्यादा store कर लिया मैं उनको यही बताया और आप सबको भी यही बताना चाहता हूँ कि आप इसको store नहीं करिए क्योंकि अगर इस चीज का आप इस तरह से लेते हैं जैसे हम OTC होता है यानि over the counter जो medicine मिलते हैं जैसे कि आपको यह मतलब यह वाला ले लेते हैं मतलब क्या कहते हैं इसका निसी प्लस ले लिया या फिर आपका ceridon ले लिया इस तरह की दवा नहीं है कि हमें बुखार हुआ और हमें लगता है कि यार मेरे को तो COVID-19 प्रिटिन भी हो सकता है तो मैं वो medicine ले लूँगा और मैं ठीक हो जाओंगा प्लीज ऐसा नहीं करें क्योंकि वो medicine बिल्कुल control environment में दी जाती है और doctor के prescription पे ही देना चाहिए हलां कि हमारे इंडिया में रूल दो होता है नहीं कि doctor के prescription पे medicine मिलेगा तो यहां तो कोई भी medicine कहना है कि आप अगर ऐसा सोचते हैं कि मैं जाके ले लूँगा और मैं safe हो गया हूं तो नहीं इसका safe सिर्फ एक चीज़ पर है social distancing पर तो medicine अगर आप seller है मेरे कई सारे friend medicine के business में तो मैं उनको भी बताना चाहता हूं कि don't do this क्योंकि यह किसी भी way में आप humanity को serve नहीं कर रहे ह you are doing something very mysterious जिसके कि बहुत ही गंदे पर ना मा सकते हैं तो वह बात था दूसरा बात मैं कर रहा हूं मास्क की क्या जोरत होती है देखे मास्क जो है वो कई stage में कई प्रकार के चीज़ों में यूज करते हैं जैसे अभी आपने देखा होगा कि उस दिन पहले डेली में क्या हु जो है यानि कि यह नोज हो गया यह आपका माउथ का एरिया हो गया इस एरिया की तुरू जो मुस्ट अफ़ वाइरस वेक्टीरिया या जो भी गैसे विगर रहे हैं वह इसली आपके अंदर में चले जाते हैं क्योंकि यह दोनों पाइप होते हैं और वह आपके लंग के त मैं आपको दिखाना चाहता हूं अब यह हमारा मास्क है अगर मैं इस चीज़ को मास्क को यहां पर अगर मैं रख लेता हूं तो इस एरिया में अगर मैं इसके ऊपर से हाथ को करूंगा तो वह हाथ हमारे अंदर में नहीं जाएगा तो इसलिए हमारे लिए जरूरी है तो मुझे कोई है नी बिमारी तु मेरे लेखरत नहीं है कि मैं मांस्क लगा हो इसे कुलह को कि Dazu और आप ऐसे कर सकते तो इससे क्या होगा कि आपके यहीं पर रुख जाएगा यह आपके बॉड़ी यानि इस हाथ पर नहीं आएगा जो कि आप फिर किसी चीज को टच करेंगे और उससे वहाँ पर ट्रांस्मीट होगा तो यह बहुत ज्यादा जोरी है चोटी चीजे हैं ले जाते हो जैसे मेरे जो फ्लेब टॉमिस्ट हैं जो सैंपल कलेक्शन के लिए उनके लिए जोरुत है क्योंकि दे कांट वाश्ट यहांड एट एवरी प्लेस हर जगह जाके साबून लेके हाथ नहीं दो सकते लेकिन मैं घर में हूं तो मेरे पास साबून है मेरे पास सोप है जिसको मैं यूज करके हाथ दो सकते हो तो मेरे लिए हैंड सैनिटाइजर जरूरत नहीं है तो अगर आपके पास हैंड सैनिटाइजर नहीं है और आप इस बहाने रोड पे निकल रहे हैं तो क्रिपया करके ऐसा नहीं करें हैंड सैनिटाइजर की घर में कोई जरूरत नही वहां फैलते हैं तो उसमें मदद करता है हमें और उस infection को खतम करता है तो यह बहुत ज्यादा जरूरी है कि हमारे लिए hand sanitizer रखना जरूरी नहीं है हमारे लिए जो है आपका mask रखना जरूरी नहीं है हमारे लिए जो है वो hydroxy group का जो medicine बताया गया था वो store करने की ज़रत नहीं है क्योंकि यह तीन चीजे मैंने अभी देखा कि बहुत सारे लोग चुकि हम खुद इस प्रोफेशन में है तो हमने देखा कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो माल प्रैक्टिस के करने के लिए उस चीज़ को holding कर रहे हैं आप मत करिए आप ऐसा चीज बिलकुल नहीं करिए इ इसका कोई यूज नहीं है मतलब एंड यूज जो अगर हम समझें तो मैंने आपको जैसे बताया है कि मास्क क्या यूज है मास्का बस वह है कि इस एडिया को कवर करें ताकि आप अगर कहीं से टच करके भी आ गये तो आप यहां ना चूले या आपके तुरू यह बाहर नह निकलेंगे और हम अलग चीजों को चूँएंगे और वहां हमारे पास हाथ दूने की विवस्ता नहीं होगी तो कट डिस लॉंग स्टोरी शॉट मैं एक वार फिर से तीन चार चीजों जो में मेरा आज का आप सबों से जुड़ने का जो में मकसद था उसके बारे में मैं बताना चाहूंगा पहला चीज जो मैंने आपको बताय है कि देखे कोई भी जो suicide होता है ओ तीन केटेग्राइज़ेशन होती है तो पहला केटेग्राइजेशन जो होता है वो होता है हमारा आपका ये outbreak होता है यानि जहां सबसे पहली वार उनिकलती है फिर जब ओ अपने आज-पास के एरिया म हम उसे epidemic कहते हैं मुझे हिंदी इसका अभी पता नहीं है तो जो लोग को पता है अप लिए क्रिपया comment box में comment कर सकते हैं और उसके बाद जब यह continent को cross कर जाता है तो हम उसे pandemic कहते हैं अब यह बिमारी pandemic के stage में है जहां almost मैंने कल भी आपको graph में दिखाया था कि सारे continent को cover कर दूसरा बात जो मैंने बताया कि जो social distancing है social distancing is the need of the hour यह एक ऐसा है जिसे आप इस चीज़ को जितना पालन करेंगे जो लोग भी यह मेरे वीडियो जैसे कल भी बहुत लोगों ने share कर आता और बहुत सारे लोगों ने view भी कर आता तो मैं उन सब लोगों को और आज भी यह ब होता है तो उसमें हमने देखा कि जो 1.18 का अगर हम multiply factor लेते हैं तो यह number two months के बाद 63 लाग पे आ जाएगा और उस बक्त कोई नहीं रोक सकता है इस चीज़ को आप जो 63 लाग के नंबर पे खरे होंगे तो उस बक्त आप यह मान के चलिए कि 10 से 15 लाख लोगों की death होना नहीं है इसको हम रोक सकते हैं just following one instruction that is social distancing और वही मैं जब दिखा रहा था कि जब 1.18 को जब 1.05 पे ले आते हैं तो यह number 2 महिने के बाद सिर्फ 6000 के आसपास रहेगी और 6000 के आसपास जब यह number रहता है तो आप उसको कभी भी कहीं से भी control कर सकते हैं हमारे देश में as of now today only 70,000 जो है ICU वाला जो बेड है वो available है तो आप सोच सकते हैं कि यह क्या चीजें हो सकता है तीसरा बात जो मेरा सबसे important बात था वो था कि unnecessarily holding नहीं करें अगर आपके पास one month का food supply है is more than another nothing is going to happen after one month क्योंकि एक महिने के बाद देखे या तो break हो जाएगा अगर break हो जाएगा तो फिर खाने लेके क्या करो जो आदमी मर गया हो मर गया ना भाई फिर बचाई क्या तो जो important है आपके पास one month का it's more than sufficient everything is going to settle down in one month if we take precaution today if we take the measure today if we take social distancing by heart कि भाई मुझे नहीं जाना है बाहर आग लग जाए मेरे को नहीं जाना है लेकिन अगर आप जाके कहेंगे कि भाई मैं तो मुझे लेने के लिए हूं मैं तो मौहौल देखने के लिए हूं कि मौहौल कैसा है तो फिर तो आप वही कांड कर रहे हैं तो वह कांड नहीं करें तो आप unnecessarily food items का holding नहीं करें क्योंकि वह essential commodity में आता है वह आपको मिलेगा और अगर नहीं मिलेगा तो government कोई न कोई arrangement जरूर करेगी जिससे आपके घर तक पहुचाया जाएगा दूसरा जो सबसे बड़ा important बात मैंने मेरे कई सारे medicine profession में जो मेरे मित्र हैं उनने जो कहा कि हमने hoarding करा है इसका यह क्याना में आपका hydroxyl group का medicine जो कल ICMR और WHO ने भी बता ले सकते हैं मैं निसीप ले सकता हूं क्योंकि इसके बहुत ज्यादा side effects नहीं इसके लिए control environment की ज़रोत नहीं होती है जब वो medicine दिया जाता है तो वो medicine एक controlled environment में दिया जाता है control environment का मतलब यह होता है scientific terms में कि आप बाकी सारे factor को consider में ले के चल रहे हैं आपके पास औरेंजम या सुविधाएं देंगे तो वो controlled environment में देने के लिए वो घर में देने के लिए नहीं है तो आप उस चीज को medicine के hoarding नहीं करें supplier और जो लोग यह सोच के घर में रख लिए कि एक पत्ता तो मैं लेकर रख लिया हूं कि ज़रुरत परेगा तो मैं खाऊंगा तो ऐसा भी नह करे कि मारा मरे मेरे पास mask नहीं है तो मैं मास्क करिदने के लिए जा रहा हूं नहीं उसकी कोई जो अरूत नहीं है लिए एस अब आप घर में तो वैसे ही ठीक है यह उस चीजर के लिए कि अनायासगा आपका हाथ इसपे नहीं जाए तो हम कुशित करें कि हमारा हाथ जो बाहर जाते हैं जैसे मेरे बहुत सारे लोग जो है बाहर जाते हैं क्योंकि हमें health services देने होते हैं और वहां हर जगा जो है उस चीज की वेवस्ता नहीं होते हैं कि हम हाथ को साफ कर सके साफ करना इंपोर्टेंट है तो साफ कर सके तो hand sanitizer जो है आपको को एक quick fix देता है कि आप हाथ पे मल लेते हैं और आपका हाथ जो है वो infection से free हो जाता है घर में रखने के लिए जोड़ात नहीं है कि घर में हमने चार बोतल रख लिया जोड़ात है चार बोतल नहीं उसकी कोई जोड़ात नहीं आपके पास सावून है इस more than sufficient तो मैं वीडियो available है हमारे पास सारे social media available है तो उसके तुरू सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ कहें कि आप क्रिपया करके अगले 10-15 दिन के लिए घर पे बैठें क्योंकि अगले 10-15 दिन अगले घर पे नहीं बैठें ट्रेन की यात्रा करें भर के करें बस में जाके करें तो आप सिर्फ और सि नहीं होगा जैसे आप किसी express way पे जाते हैं तो आप को जल्दी you turn नहीं मिलता है तो आप actually क्या कर रहे हैं अपको उस express way पे ले जारहे हो जहां पर कोई you turn नहीं होगा exactly यही हो रहा था जब चाइना में तो लोग यही करते ए चाइना में हो रहा है तो हमें क्या मतलब हैं उसके बाद आप आपने देखा इतली में हुआ इटली में क्या इस्थिति है आप समझ रहें आज के टैम में फ्रांस में हुआ अमेरिका वास लाइक यू नो अरे हमें क्या होने वाला है हम तो कुछ करें हमें तो कुछ होगा ही नहीं now you see that कि उनके यहां क्या हो रहा है all because of this कि हम उस चीज़ को ध्यान से नहीं ले रहे हैं हम social distancing को नहीं ले रहे है we have to take it at any cost no matters कोई ज़रत नहीं हम पेपर है हम नहीं लेंगे दूध हाँ एक और चीज़ मैं बताने वाला हूँ कि जैसे कोई बाहर की चीज़े हम लेते हैं जैसे कि दूध के लिए आप लोग जाते हैं और पेपर के लिए जाते हैं या कुछ इस तरह के चीज़ें आती हैं जो बाहर से आ रही है तो पेपर वेगर अभी फिलहाल के लिए बंद कर दीजिए आपके पास 24x7 मीडिया है आप उसको वहीं से देखिए उस चीज़ को ने लीजिए क्योंकि हो सकता है कि उस पेपर के थ्रू वाइरस जो है आपके घर तक पहुंच रह रहा है तो वह आपका साफ हो जाएगा और उसी वक्त आप अपने हाथ को भी दो लें तो यह बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम किसी केडियर को अपने अंदर तक अपने घर के अंदर तक नहीं आने देंगे यह बहुत ज्यादा जरूरी है और जो हेल्थ अथारिटी कह रही हद है या तो इस चीज़ को समझे और इस चीज़ को अब हर किसी को बताइए कहीं जाने की ज़रुत नहीं everything is available लास्ट में जो मेरा message है जो Delhi NCR में रह रहे हैं हमारे services अभी जो भोपाल और जैपूर में हमने उसको scale down कर दिया है and we are not providing any services in those cities however we are still available in Delhi NCR तो अगर आपको ज़रुत है आपके किसी regular test की ज़रुत है तो हमारा जो help line number है 981-995444 उस नंबर पर WhatsApp करिए we will send the person to your place no matter even अगर आपको coronavirus का अगर लग रहा है और डॉक्टर ने आपको खतम करना चाहूंगा और मैं चाहूंगा कि आप सब लोग इस चीज़ का खयाल रखें और फिर किसी नए अपडेट के साथ मैं अगले कल हो सकता है तो मैं available होंगा जब कोई नई जानकारी आती अब देखिए रात में प्राइम मिनिस्टर क्या चीज़ करे रहे हैं मेरे हिसाब से उनका यही मैसेज होने वाला है कि क्रिपिया करके जो आपने संडे को दिखाया था वही जज़बा को वही बात को आप क्रिपिया करके घर मतलब उसको बना के रखें अब ह जो लोग काम कर रहे हैं उनको appreciation मिले कि हां हम काम कर रहे हमारे लोग हमारे साथ हैं इसलिए नहीं था कि जुलूस निकालना है और हमें दिखाना है कि देखो भाई हमारा district तो सबसे ज़्यादा है इस तरह के चीजें अभी सबसे ज़्यादा खतरनाक है तो यह चीज़ का ख्याल रखे कि आप अपने घर में रहे घर में रहना ही इसका एक मातर इलाज है बाकि कोई इलाज नहीं है